मेरे लिए हिस्ट्री का प्रवाह क्या होगा, मेरा लेक्चर प्लान कैसे होगा। तो अगर तुम्हें एक थोड़ा सा अंदाजा दूं तो जैसे झरना बहता है उसी तरह मेरे चैप्टर्स फ्लो करते रहेंगे। ठीक है, मेरे चैप्टर्स फ्लो करते रहेंगे हिस्ट्री में, और मैं इसी प्रवाह के साथ आपके साथ आगे बढ़ूंगा। मैंने हिस्ट्री को कुल 32 टॉपिक्स में तोड़ दिया है और फ्लो के साथ तोड़ा है। लेकिन इन टॉपिक्स की एक बड़ी खास बात है, इसमें मैं कहीं फैक्ट नहीं पढ़ूंगा। आप मेरे नोट्स में कहीं फैक्ट नहीं पाएंगे। फैक्ट के लिए मैंने अलग कर दिया है, मैं फैक्ट के साथ अपना प्रवाह रोकना नहीं चाहता। जिस तरह आज आपको हिस्ट्री को पढ़ने, देखने और सुनने का एक नजरिया मिला होगा, आप सोच रहे होंगे ढेर सारा फैक्ट मुझे दे देंगे, तो मैं ऑलरेडी दे चुका हूं, उसको आप आराम से पढ़िए, मुझे इसमें कोई दिक्कत नहीं है। मैं बात कर रहा हूं उस सेगमेंट के बारे में जो इतिहास के माध्यम से मुझे कुछ सिखा सके, वो उन बेड़ियों को पहचानने में मेरी मदद कर सके, वो बता सके कि इतिहास कई जगहों पर है, वो मुझे बता सके कि इतिहास को देखने का तरीका क्या होगा। तो मैं जो है वो इतिहास को एक प्रवाह के रूप में लेके चलूंगा। तो मैं कुछ कुछ अंदाजा हो गया होगा कि मैंने चैप्टर्स को किस रूप में बनाया है। ये झरने की तरह बहेगा, हर हिस्सा एक दूसरे हिस्से के साथ जुड़ता जाएगा और कहानियों के रूप में हम धीरे-धीरे इसको आगे बढ़ेंगे, राइट। तो जो मेरा लेक्चर प्लान है वो कुछ इस तरह से होगा। जैसे पहला चैप्टर मेरा है आस्किंग द क्वेश्चन, प्रश्न पूछने से अपनी शुरुआत करेंगे। और हम पहला ही क्वेश्चन जो हमारा अतीत अवर पास्ट करके जो बुक है वो कहता है what, where, how and when, क्या, कहां, कैसे और कब। ठीक है, ये प्रश्न पूछता है, कहता है कि जिज्ञासा ज्ञान की पहली शर्त है। क्या कहता है हिस्ट्री की किताब, क्या कहती है अपने प्रीफेस में सबसे पहले बोलती है जिज्ञासा ज्ञान की पहली शर्त है। जो क्यूरियोसिटी है that is the first stage of learning knowledge. तो मुझे सबसे पहले पूछना पड़ेगा इतिहास क्या है, मुझे साक्ष्य कहां दिख रहे हैं, क्योंकि मैं तो आज खड़ा हूं और पीछे की पदयात्रा देखना चाहता हूं, मुझे उन टुकड़ों को जोड़ना पड़ेगा, कैसे हैं ये और कहां हैं, कब हैं। तो मुझे फाइंडिंग द एविडेंसेस यानी मुझे साक्ष्यों को जोड़ना पड़ेगा, और कैसे हम खाते थे, कहां मुझे वो मिट्टी के टुकड़े मिले, कहां मुझे हल मिला, कहां मुझे ग्रेनरी मिली, कहां मुझे जो है मूर्तियां मिली, कहां मुझे किसी वास्तु के बारे में पता चला। मैं इन सबको जोड़ूंगा और जोड़कर अपने अतीत की कड़ियां बनाऊंगा। तो इतिहास का पहला जो चैप्टर है, पहला जो मेरा टॉपिक है, वो एक प्रश्न पूछने से लेकर है कि हम जो अपने इतिहास की यात्रा कहने जा रहे हैं, करने जा रहे हैं, वो बेसिकली किस रूप में हमने साक्ष्यों को इकट्ठा किया, राइट। दूसरा मेरा टॉपिक है on the trails of the earliest people. मैंने एक, इसके नीचे एक बड़ी खूबसूरत सी गाने की लाइन है, आसमां के नीचे हम आज अपने पीछे प्यार का जहां बसाते चलें, कदम के निशान बनाते चलें। ये कहता है on the trails of the earliest people, यानी कि शुरुआती दौर के लोग कैसे रहा करते थे, उनके क्या कदम थे जिन्होंने इतिहास पर अपने पद चिन्ह रखे। ये मेरा दूसरा टॉपिक होगा। तीसरा टॉपिक है from gathering to growing foods, यानी कि पहले हम एक शिकारी के रूप में संग्रहण किया करते थे और उसके बाद हम धीरे-धीरे एक समाज की स्थापना में हम एक ग्रोइंग फूड्स यानी हम अपने लिए एक कृषि करने की तरफ चढ़े, यानी कृषक समाज की तरफ बढ़े। तो जर्नी का मतलब हुआ स्टेप बाय स्टेप हम कैसे ग्रो करने लगे। एक बिखरे हुए घुमंतु लोगों, शिकारी लोगों से एक समाज के रूप में अगर आज हम यहां तक हैं तो हमारी यात्रा किस रूप में रही इतिहास की, राइट। डन। इसी तरह इन द अर्लीस्ट सिटीज, प्रारंभिक शहर। तो जो न्यू वाली एनसीईआरटी आपको कौन सी पढ़नी है? आपको न्यू एनसीईआरटी पढ़नी है। मैंने इस पूरी एनसीईआरटी को लगभग 32 चैप्टर्स में, 32 टॉपिक्स में तोड़ दिया, क्योंकि कई चीजें आपस में रिपीट करती हैं, तो मैं उन्हें लिंकअप करके एक जगह लेकर आया हूं और मेरे लिए 32 आयाम है। ये जो नई एनसीईआरटी है ये बिल्कुल अलग तरह की है। पुरानी एनसीईआरटी पास्ट में खड़े होकर प्रेजेंट को देखने का नजरिया थी। नई एनसीईआरटी प्रेजेंट के तथ्यों को लेती है और वो पास्ट को देखती है। आज हमारे सामने समस्याएं क्या हैं? आज हमारे शहरों में समस्याएं हैं, आज हमारे शहरों में बाढ़ का पानी चला जाता है, आज शहर डूब रहे हैं, आज शहरों में भीड़ भाड़ है, आज हमारे पास पार्किंग फैसिलिटीज नहीं है, आज शहर हमारे कूड़े के ढेर बनते चले जा रहे हैं, आज हमारे जो सिटीज हैं और टाउन्स हैं वो लिंकअप नहीं है प्रॉपरली। टाउन्स और सिटीज के बीच में हमें आज एक गैप दिखाई पड़ा है। हमें अमृत मिशन लॉन्च करना पड़ा, इससे पहले पूरा मिशन हमें लॉन्च करना पड़ा था, रूरल अर्बन मिशन लॉन्च करना पड़ा था। और आज भी हमारे समाज में जो आर्टिसंस हैं, जो हथकरघा उद्योग के लोग हैं, वो परेशान हैं। तो क्या अतीत हमें बताता है कि हमारी चीजें कैसी थी? क्या अतीत हमें यहां पर कोई साक्ष्य देता हुआ प्रतीत होता है कि हमें चीजें कैसी करनी होंगी? तो अगर हम इन चीजों के बारे में अध्ययन करेंगे तो मैंने ये पूरे चैप्टर्स की लिस्ट बनाई है, राइट। आइडियाज, राजा कैसे आए, महाराजा कैसे हुए, महाजनपद कैसे रहा, कैसे साम्राज्य का विस्तार हुआ, भारत रिपब्लिक क्यों कहलाया, और ऐसे बहुत से क्वेश्चन का मैंने इसमें एक प्रवाह तैयार किया है और लगभग ये पूरी एनसीईआरटी जो है वो आपके साथ यहां प्रिपेयर होती रहेगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की डिस्कशन में आपको एक गहरी डिस्कशन थी, एक भाव था, वो भाव था कि इतिहास को देखने का नजरिया हमें स्पष्ट करना पड़ेगा, हमें जानना पड़ेगा कि सबका अपना अपना इतिहास है। कई बार कहते हैं ना कि तुम्हारा इतिहास मेरा इतिहास, तो मैं किस नजरिए से देखता हूं। तो कहीं पर आकर हमें एक बिंदु लेना पड़ेगा, कहीं पर आकर हमें एक शांत भाव से रुकना पड़ेगा कि हमारा इतिहास, और हम उसी यात्रा को सोचेंगे, समझेंगे, करेंगे। और जो दूसरा पर्सपेक्टिव है, यानी कि वर्तमान में खड़े होकर मैं अतीत को देखने की कोशिश कर रहा हूं। वर्तमान की समस्याएं मेरे आसपास हैं। एक ऑफिसर वर्तमान की समस्याओं से जूझ रहा है, चाहे वो स्वास्थ्य हो, चाहे वो शिक्षा हो, चाहे वो किसी विदेशी ताकत का भारत में प्रवेश हो, चाहे वो आतंकवाद को बढ़ावा, सांप्रदायिकता, चाइल्ड मैरिज, ये समस्याएं आज एक ऑफिसर को घेरे हुए हैं। वो इनका समाधान पाने के लिए ललायित है, वो इनके समाधान को पाना चाहता है। मैं जिन लोगों को एड्रेस कर रहा हूं वो देश के सबसे होनहार ऑफिसर्स होने जा रहे हैं। वो कोई ऐसे लोभी या ऐसे अंधेरे में रहने वाले लोग नहीं है।
पर सवाल यही है कि अगर मैं अपने अतीत को एक बार देख लेता हूं, एक बार समझ लेता हूं, तो मुझे वो कंपैरिजन करने में आसानी होगी। मुझे कई बार अपना काम करने के लिए प्रेरणाओं की आवश्यकता पड़ती है। मेरे सामने जब कोई मुश्किलें आती हैं तो मैं थकता हूं, हारता हूं, सोचता हूं ये मुझसे नहीं हो पाएगा। लेकिन मेरा अतीत मुझसे कहता है कि वो देखो, एक अधनंगा फकीर सा व्यक्ति आया था, हाथ में लाठी लेकर उसने एक आंदोलन खड़ा कर दिया। वो देखो, एक व्यक्ति ऐसा आया था जिसके एक आवाहन पर महिलाएं, बच्चे सब कोई कूद पड़े आंदोलन में। वो एक ऐसा व्यक्ति था जिसने ज्ञान प्राप्त किया जो है वो एक वृक्ष के नीचे, और इसने पूरे संसार को प्रकाशमान करके रख दिया। तो जब मैं अपने अतीत को देखता हूं तो मुझे लड़ने की शक्ति मिलती है। इतिहास सिर्फ एक यात्रा नहीं है, इतिहास एक दस्तावेज है उम्मीदों का। इतिहास एक दस्तावेज, एक डॉक्यूमेंट है होप्स का। यह बताता है कि मानवता हमेशा प्रगतिशील रही है। यह बताता है कि मुश्किल से मुश्किल समय में मानवता ने, ह्यूमैनिटी ने अपना रास्ता खोजा है। इतिहास हमें वर्तमान की चुनौतियों से लड़ने का रास्ता, हिम्मत और उम्मीद प्रदान करती है। अगर इतिहास को इस नजरिए से पढ़ने शुरू करेंगे, इतिहास मोहब्बत हो जाएगी तुम्हें, वो एक अलग ही रुझान दिखाई पड़ेगा। फैक्ट्स को बाहर निकालो और इसके रस को निचोड़ लो, इसके प्रवाह को समझो, बह जाओ इसके साथ। यहां पर समझने से कहीं ज्यादा उसको भावातीत करने, उसको अपने अंदर आत्मसात करने, उसके साथ बहने की जरूरत है। इतिहास की नदी एक बहुत बहाव वाली नदी होती है, उसके साथ बहना पड़ता है। उसमें रुक कर, नदी में रुक कर संघर्ष नहीं करना होता, डूब जाओगे, तुम्हें उसके साथ बहना होगा। तो इतिहास की मेरी इस यात्रा में तुम्हें चैप्टर बाय चैप्टर मेरे साथ फ्लो करना होगा, टॉपिक बाय टॉपिक फ्लो करना होगा, और इतिहास फिर तुम्हारा नजरिया यहां पर चीजों को सोचने समझने का बदल जाएगा। और मैं उम्मीद करूंगा कि इस सब्जेक्ट को तुम अपनी लाइफ में एक अलग नजरिए से लेकर आ पाओगे। Thank you so much. अगर मेरी बात आप तक पहुंची हो तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जुड़े रहिए प्यार से।